हेलो गाइस, मैं जितेंद्र शर्मा अड्डा 24 इंटू सेवन पे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। बेसिकली डिफेंस अड्डा पे आप सभी लोगों का स्वागत है। गाइस, जैसा कि आपको पता है, it's a very very most important session for CPF examination. मैं आपको यहां पर यह बताने वाला हूं कि हम लोग सीपीएफ का बैच, गाइस नोट कर लीजिए, सीपीएफ, CAPF, CAPF का बैच 27 अगस्त से, 27 अगस्त से सीपीएफ का बैच लॉन्च कर रहे हैं। टाइमिंग है गाइस 10 से साढ़े तीन, 10 से साढ़े तीन पर सीपीएफ का बैच लॉन्च हो रहा है। और इसी रिगार्डिंग मैं आपको ये बताने वाला हूं कि किस तरह से सीपीएफ की तैयारी कंसेप्ट के साथ की जाती है। अगर आपने कंसेप्ट पकड़ लिया तो मान के चलिए कि आप सिलेक्शन लेने की स्थिति में होंगे। गाइस, हमारा बैच 27 अगस्त से आ रहा है, टाइमिंग है 10 से साढ़े तीन। और अगर आप एडमिशन लेते हैं और मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए फीस में, तो ये कोड यूज करना वाई दो सौ बयालीस, ये कोड यूज करना, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा मेरे दोस्तों। जैसा कि आज जन्माष्टमी का पर्व भी है और जन्माष्टमी के ऑफर पर आपको अड्डा की तरफ से, यानी हमारी टीम अड्डा जो है राइट नाउ फ्लैट 27% का डिस्काउंट दे रही है आपका। अगर आप ऐप डाउनलोड कर लेते हैं तो इस पे 5% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट, तो टोटल 32% का डिस्काउंट राइट नाउ आपको मिल जाएगा। ये सिर्फ ऑफर आज के लिए है, अतः इस ऑफर को जरूर कैश करें, जरूर कैश करें। और साथ साथ में आप ये कोड यूज जरूर करें, वाई दो सौ बयालीस कोड यूज करें और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा गाइस। चले आज हम लोग सीपीएफ की तैयारी कैसे करें, किस तरह से सीपीएफ की तैयारी करें, इसी के लिए मैं डिस्कस करने जा रहा हूं मेरे दोस्तों। तो फटाफट जो जो बच्चे लाइव आ चुके हैं आप मेरे साथ जुड़ते रहिए, बिल्कुल विस्तार से ए टू जेड हर एक चीज को हम लोग विस्तार से करेंगे। चले गाइस, बहुत सारे बच्चे लाइव आते जा रहे हैं, एक बार मैं चेक कर लेता हूं कौन-कौन लाइव आ चुका है, एक बार देख लेते हैं। डिफेंस अड्डा पे कौन-कौन राइट नाउ लाइव है अभी देखते हैं। चले गाइस, डिफेंस अड्डा पे राइट नाउ, चले गाइस फटाफट आ जाइए, लाइव आ जाइए। बहुत सारे बच्चे लाइव हैं अभी राइट नाउ। हम्म, चले गाइस जल्दी करें, डिफेंस अड्डा पे जल्दी जल्दी आ जाइए गाइस लाइव। चलिए तीन चार बच्चे यहाँ पे, कुछ बच्चे लाइव हैं, जैसे सौरभ चौधरी आ चुके हैं। सौरभ चौधरी स्वागत है आपका।
सर सब्जेक्ट्स क्या होगा? आप वीके यहाँ पर ऐसे आज राइट now CPF का प्रमोशन है, तो सीपीएफ के प्रमोशन के बारे में हम लोग विस्तार से डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले आप इसको शेयर कर दीजिए, अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए, फटाफट शेयर करें गाइस, ताकि सीपीएफ के बारे में विस्तार से जानकारी मिल सके। शेयर जरूर करें मेरे दोस्तों, शेयर जरूर करें ताकि हम इसको दूसरे बच्चों तक भी पहुंचा सकें, इसलिए पहले शेयर जरूर कर दीजिए, पहले शेयर करें, फिर मैं इसके बारे में आपको विस्तार से बताता हूं। ए टू जेड शेयर करेंगे गाइस, जो भी बच्चे साथ में जुड़े हुए हैं वो शेयर जरूर करें। चले गाइस, अगर हम सीपीएफ की बात करें तो सबसे पहले फिर से देख लेते हैं एक बार। हाँ बच्चे जुड़ गए हैं गाइस, बहुत सारे बच्चे जुड़ते जा रहे हैं। चलिए सीपीएफ की बात करें दोस्तों तो सीपीएफ की फुल फॉर्म है आपकी central armed police force. Note कर लीजिए, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स इसकी फुल फॉर्म है, ठीक है। ये यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट कराती है, सबसे बड़ी खासियत, और असिस्टेंट कमांडेंट की पोस्ट है। अगर आप इस पोस्ट के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आपके सामने दो पेपर होंगे, एक ही दिन में दो पेपर होगा मेरे दोस्तों। पहला paper first, paper first general ability और इंटेलिजेंस का होगा, 250 मार्क्स का ये पेपर होगा, 125 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। क्वेश्चन हिंदी और english दोनों में होंगे, सबसे बड़ी खासियत, और मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अतः इसको नोट कर लीजिए, मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस होंगे आपके पास और आपको 125 क्वेश्चन 250 मार्क्स का ये पेपर होगा। उसी दिन फिर दूसरे दो घंटे का पेपर जनरल स्टडीज में ही आपके पास ऐसे राइटिंग हिंदी english दोनों में लिख सकते हैं, कॉम्प्रिहेंशन होगा, पांच क्वेश्चन होंगे, उस पैराग्राफ को पढ़ करके आंसर देना होगा, और एक प्रिसाइज राइटिंग होगी। इस प्रिसाइज राइटिंग की बात करें तो इस प्रिसाइज राइटिंग में एक स्टोरी होगा, उसको शॉर्ट में अपने शब्दों में आपको लिखना होगा। नोट कर लीजिए, अपने शब्दों में लिखना होगा। चलेगा गाइस, अब थोड़ा सा मैं पेपर का विस्तार से बता देता हूं फिर से। जैसे कि यहां पर CAPF की बात करें तो मेरे दोस्तों दो पेपर होंगे, पेपर फर्स्ट, पेपर फर्स्ट इसमें जो है आपका history, geography, polity, economics, science, current affairs, math, reasoning के क्वेश्चंस होंगे। पेपर सेकंड की बात करें, ये डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, राइटिंग वाला पेपर होगा, राइटिंग करनी होगी। इसमें आपको एक ऐसे राइटिंग, एक ऐसे लिखना होगा, साथ साथ में कॉम्प्रिहेंशन, साथ साथ में प्रेसाइज, प्रिसाइज राइटिंग करनी होगी, नोट कर लीजिए। आई होप कि पेपर का पैटर्न पूरी तरह समझ में आ गया होगा मेरे दोस्तों। आई होप कि पेपर का पैटर्न पूरी तरह समझ में आ गया होगा कि आपको दो तरह के होंगे, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, ठीक है। और यहाँ पर जो क्वेश्चंस होंगे पूरे के पूरे ऑब्जेक्टिव होंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाएँगे आपके पास और आपको चार ऑप्शन यहाँ पे दिए जाएँगे। तो देखते हैं, यहाँ पर आंसर बनाइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है human development index was developed by. ऐसे ही क्वेश्चन सीपीएफ में पूछे जाते हैं, बिल्कुल सेम क्वेश्चन ऐसे ही आता है। 27 अगस्त से बैच आ रहा है दोस्तों मेरे, 27 अगस्त से टाइमिंग है, 10 से 3:30 की टाइमिंग है, नोट कर लीजिए। कोड यूज करना है वाई दो सौ बयालीस। जब आप ये कोर्स परचेस करेंगे स्टोर पर तो इस कोड का यूज कर लेना, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए तो पहले का आंसर बताइए, कौन बताएगा? सौरभ चौधरी जवाब दें, वीके कथक बॉय जवाब दें, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए मेरे दोस्तों, फटाफट जवाब दीजिए मेरे दोस्तों, क्या उत्तर होगा? जवाब दीजिएगा, इसका आंसर होगा। जवाब दीजिए मेरे दोस्तों, क्या उत्तर होगा? जल्दी जल्दी बताएँ गाइस, क्या उत्तर होगा? जल्दी जल्दी बताएँ। प्रयास करोगे तो बनेगा, प्रयास नहीं करोगे नहीं बनेगा। कोशिश करो मेरे दोस्तों, क्या उत्तर होगा इसका? चलिए, विजेंद्र वर्मा ने बी दिया है, अब विजेंद्र वर्मा ने ए दिया है। चलेगा इस अगर आंसर की बात करें तो मानव विकास सूचकांक C is the right answer, Mahbubul Haq is the right answer. यानी पाकिस्तान के हैं ये, पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं ये, पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं, ठीक है। 1990 में इन्होंने कंसेप्ट दिया था शिक्षा स्वास्थ्य, शिक्षा स्वास्थ्य, स्वास्थ्य या जीवन प्रत्याशा कह सकते हैं इसको, लाइफ एफिशिएंसी, प्रत्याशा और साथ साथ प्रति व्यक्ति आय। ये किसी भी बात करें तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इन तीन चीजों को फॉलो किया जाता है, एजुकेशन, हेल्थ और पर कैपिटा इनकम के आधार पर इसका मेजरमेंट किया जाता है। चले गाइस आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कि अगला क्वेश्चन का जवाब कौन देता है। दूसरा क्वेश्चन जवाब दीजिए, क्या उत्तर होगा? इंडियन पार्लियामेंट कैन रीनेम और redefine the boundary of a state by, भारतीय संसद किस प्रकार किसी राज्य की सीमा का नाम बदलकर पुनर्भाषित कर सकती है?
पुनर्भाषित कर सकती है? जवाब दीजिए मेरे दोस्तों, क्या उत्तर है, क्या आंसर होगा? टेल मी प्लीज। भारतीय संसद किस प्रकार किसी राज्य की सीमा का नाम बदलकर पुनर्भाषित कर सकती है? Absolute majority, simple majority, two by third majority of the members voting, two by third majority of the members voting and absolute majority of its total membership. जवाब दीजिए क्या उत्तर होगा दूसरे का गाइस। विजेंद्र वर्मा जवाब दें, कुमार सुरेश जवाब दें, मयंक कृष्णा जवाब दें। मयंक कृष्णा जी स्वागत है आपका। मयंक कृष्णा जवाब दें, क्या उत्तर है? सौरभ चौधरी जवाब दें। आ, सौरभ चौधरी क्या क्वेश्चन है आपका? क्वेश्चन डाल दीजिए, मैं आपका भी क्लियर कर देता हूं। गाइस सीपीएफ का बैच, सीपीएफ का बैच नोट कर लीजिए, 27 अगस्त से बैच आ रहा है, 10 से 3:30 की टाइमिंग है गाइस, नोट कर लीजिए। और मेरा कोड यूज करना वाई दो सौ बयालीस, ये कोड यूज करोगे मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। चले सुरेश कुमार सुरेश का डे, मयंक कृष्णा का डे, सौरभ चौधरी का डे, विजेंद्र सर जी ये टेस्ट सीरीज चल रही है क्या? विजेंद्र वर्मा, ये मैं आपको बार-बार सीपीएफ का प्रमोशन बता रहा हूं कि ये सीपीएफ में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आपको देखना है कि आप कितना बना पा रहे हो और कितना सही बना पा रहे हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। होटल, होटल जेएसआर बी, चले गाइस बिल्कुल सही, B is the right answer, simple majority is the right answer. एक साधारण बहुमत के साथ अगर देखा जाए तो simple majority is the right answer, simple majority is the right answer. यानी कह रहा है कि आर्टिकल फोर, आर्टिकल फोर अनुच्छेद चार, अनुच्छेद चार कहता है, अनुच्छेद चार कहता है कि formation of the new state under article second and third it should be passed by simple majority by the parliament. यानी formation of the new state under article second and under article third it should be passed by simple majority. So answer होगा आपका दूसरे का B is the right answer. चले गाइस आगे बढ़ते हैं गाइस। चले guys, Chandragupta second release special silver coins, special silver coins in the joy of which is conquest. जवाब दीजिए मेरे दोस्तों क्या उत्तर होगा? चंद्रगुप्त सेकंड ने अपनी किस विजय की खुशी में चांदी के विशेष सिक्के जारी किए थे? जवाब दीजिए बेटा। अगर आप, अगर आप बेटा सौरभ चौधरी, अगर आप फाइनल ईयर में हैं तो आप सीपीएफ का पेपर दे सकते हैं। अगर आप फाइनल ईयर में हैं तो आप सीपीएफ का पेपर दे सकते हैं। Chandragupta second release special silver coins in the joy of which of his conquest. Chandragupta second ने अपनी किस विजय की खुशी में चांदी के विशेष सिक्के जारी किए? बल्हिक प्रदेश को जीतने के बाद, हुनों को परास्त करने के बाद, शकों को पराजित करने के बाद, इनमें से कोई नहीं। जवाब दीजिए। खुशबू गुप्ता का सी, खुशबू गुप्ता का सी। बाकी लोग, बाकी भाई लोग जवाब दीजिए। सीपीएफ का बैच, CAPF का बैच गाइस 27 अगस्त से आ रहा है, नोट कर लीजिए। 27 अगस्त से टाइमिंग है 10 से 3:30 की टाइमिंग है मेरे दोस्तों। 10 से 3:30 पर सीपीएफ का बैच आ रहा है। चले, खुशबू गुप्ता का सी आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही। C is the right answer after defeating Shaka. यानी कि यहां पर गुजरात में, गुजरात में शकों को पराजित किया गया था चंद्रगुप्ता सेकंड के द्वारा, और इसी खुशी में इसने चांदी के सिक्के जारी किए थे। क्लियर है, चांदी के सिक्के जारी किए थे और साथ साथ में इसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, उपाधि धारण की थी। नोट कर लीजिएगा इस। हाँ, तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट कब का चाहिए? तो ठीक है, पिछले फाइनेंशियल ईयर का होना चाहिए आपके पास, आपके पास पिछले फाइनेंशियल ईयर का होना चाहिए ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट। चले गाइस, आई होप कि अच्छी तरह क्लियर हो रहा हो। गाइस, जब आप ये बैच परचेस करेंगे तो याद रखना कोड यूज करना है वाई दो सौ बयालीस। आपसे कोड मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए कोड यूज करना वाई दो सौ बयालीस। चले गाइस आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन जवाब दीजिए। In which place king Meghavarman of Sri Lanka, Meghavarman Sri Lanka got permission from Samudragupta to build temple of Lord Buddha. जवाब तो क्या उत्तर होगा? श्रीलंका के राजा मेघवर्मन ने किस स्थान पर भगवान बुद्ध का मंदिर बनवाने के लिए समुद्रगुप्त से अनुमति मांगी थी? जवाब दीजिएगा गाइस, क्या उत्तर होगा? गाइस सीपीएफ का बैच, CAPF का बैच 27 अगस्त से नया बैच आ रहा है, नोट कर लीजिए। 27 अगस्त टाइमिंग है 10 से 3:30 की टाइमिंग है मेरे दोस्तों। अगर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो वाई दो सौ बयालीस कोड यूज करना अड्डा स्टोर पर, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। 25 25 तोमर जी, 25 25, गंगा की लेंथ 25 25 यानी 2525 किलोमीटर।
चले गाइस जवाब दीजिए, क्या राम अवतार यादव जवाब दीजिए। राम अवतार यादव सी जवाब दे रहे हैं। और गाइस सौरभ चौधरी जवाब दीजिए, यस 2019 बीस। और संजय कुमार कुशीनगर, राम अवतार हेलो, खुशबू का आंसर ये आ रहा है। खुशबू आपका आंसर बिल्कुल सही है बेटा, यानी कि अच्छा खुशबू आपने ए आंसर दिया, गलत हो गया। Bodh Gaya is the right answer, B is the right answer. यानी बोध गया में समुद्रगुप्त से भगवान बुद्ध के, बुद्ध का मंदिर बनवाने की अनुमति मेघवर्मन ने समुद्रगुप्त से मांगी थी। कहां पर? बोध गया, बोध गया में मांगी थी मेरे दोस्तों, नोट कर लीजिए। गाइस जितने बच्चे आप लोग क्लास ले रहे हैं लाइक करें, एक बार लाइक करें और साथ साथ में एक बार शेयर कर दीजिए। लाइक और शेयर जरूर करें मेरे दोस्तों, लाइक और शेयर जरूर करें, लाइक और शेयर जरूर करें, जरूर करें लाइक और शेयर, ताकि दूसरों तक हम अपनी पहुंच बना सकें। लाइक और शेयर, लाइक और शेयर जरूर करें। अगला क्वेश्चन जवाब दीजिए। The president can declare constitutional emergency in a state. राष्ट्रपति राज्य में संवैधानिक आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। चार ऑप्शन है, केवल केंद्रीय मंत्री परिषद की सिफारिश पर, केवल राज्यपाल की सिफारिश पर, केवल राज्य के मंत्री परिषद की सिफारिश पर, यदि वे संतुष्ट है कि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है जिसमें राज्य की सरकार संविधान के अनुसार कार्य नहीं कर रही। जवाब दीजिएगा इस पांचवें का उत्तर। बिल्कुल कंसेप्चुअल क्वेश्चन, जवाब दो क्या उत्तर होगा। संजय कुमार जवाब दें, मयंक कृष्णा जवाब दें, खुशबू जवाब दीजिए, राम अवतार यादव जवाब दें। गाय सीपीएफ का बैच, CAPF का बैच 27 अगस्त से आ रहा है, 27 अगस्त से बैच आ रहा है। टाइमिंग है 10 से साढ़े तीन की टाइमिंग है मेरे दोस्तों, 10 से साढ़े तीन पर टाइमिंग है। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए कोड यूज कर सकते हैं वाई दो सौ बयालीस, ये कोड यूज करिए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा अड्डा पर। अड्डा पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट वाई दो सौ बयालीस कोड यूज करने के बाद। चले पांचवे का जवाब दे रहे हैं बी, खुशबू बी, राम अवतार यादव बी। चले गाइस और गाइस जवाब दीजिए क्या उत्तर होगा, कोशिश तो करो क्या उत्तर होगा। संजय कुमार का बी, कुमार सुरेश का बी। चले गाइस आंसर होगा आपका D is the right answer. यदि वे संतुष्ट हैं कि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है जिसमें राज्य की सरकार संविधान के अनुसार कार्य नहीं कर रही, तब वो राष्ट्रपति शासन लागू कर सकते हैं। कहां पर? राज्यों में। अरे जाहिर सी बात है, थोड़ा सोचने वाली बात है, और गवर्नर रिकमेंडेशन करता भी है तो राष्ट्रपति के ऊपर डिपेंड करता है वो मानेगा या नहीं मानेगा, क्योंकि राष्ट्रपति बाध्यकारी नहीं है। क्योंकि जब वो संतुष्ट हो जाएगा कि हाँ बिल्कुल यहाँ पर राज्य सरकार कार्य नहीं कर रही, तब ऐसे कंडीशन में यहाँ पर as a presidential government impose किया जा सकता है। तो D is the right answer, D is the right answer. Guys CPF के एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पूरी तरह से कंसेप्चुअल, और यही लेवल होता है मेरे दोस्तों, इसी लेवल के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। I hope मेरी बात समझ में आ गई हो। और राम अवतार यादव, यहां पर अगर भारत का राष्ट्रपति अगर पूरी तरह से संतुष्ट है कि राज्य सरकार संविधान के अनुसार कार्य नहीं कर रही, तब वो राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू कर देगा अकॉर्डिंग टू आर्टिकल तीन सौ छप्पन, तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत, आर्टिकल 356 के अकॉर्डिंग। I hope समझ में आ गया हो। नेक्स्ट छठा क्वेश्चन जरा देखिए, जरा बताएं क्या उत्तर होगा। Which out of the following is phenomena that leads to stagflation? Stagflation कह रहा है गाइस, निम्न में से कौन सी घटना स्टैगफ्लेशन की ओर ले जाती है? जवाब दीजिए मेरे दोस्तों, क्या उत्तर होगा स्टैगफ्लेशन? चलिए जवाब दीजिए गाइस, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए। छठे का उत्तर क्या होगा गाइस? जैसा कि आपको मैं बता दूं, सीपीएफ का बैच, सीपीएफ का बैच 27 अगस्त से आ रहा है। टाइमिंग है 10 से 3:30 की टाइमिंग है मेरे दोस्तों। अगर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए, मैक्सिमम डिस्काउंट, तो कोड यूज करना वाई दो सौ बयालीस। कहां पर? अड्डा स्टोर पर। अड्डा स्टोर पर जब आप ये बैच परचेज करेंगे तो आप जो है एज ए कोड का यूज करके मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं, मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं।
चले खुशबू गुप्ता, स्टैगफ्लेशन समझ में नहीं आया। देखिए स्टैगफ्लेशन की कंडीशन की बात करें, खुशबू गुप्ता, जब बेरोजगारी के साथ मुद्रास्फीति की स्थिति आ जाए, जब बेरोजगारी के साथ मुद्रास्फीति की स्थिति आ जाए तब इसे स्टैगफ्लेशन कहते हैं। यानी एक साथ बेरोजगारी भी रहे और मनी इन्फ्लेशन भी रहे तब इसे स्टैगफ्लेशन कहा जाता है। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं मेरे दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो गाइस मेरे साथ लगातार जुड़े रहने के लिए सीपीएफ का बैच जरूर ज्वाइन करें। जिस बच्चे को अगर सीपीएफ का बैच ज्वाइन करना है तो इस तरह के कंसेप्चुअल क्वेश्चन को विस्तार से सीपीएफ के बैच में पढ़ाऊंगा, अतः बैच जरूर ज्वाइन करें मेरे दोस्तों। चलिए आज का लेक्चर यहीं तक, कल नए क्वेश्चन के साथ फिर से आपका स्वागत करूंगा। Thank you, take care and जय हिंद दोस्तों।